तो देख सकते हैं दोस्तों, पेंटिंग का काम चालू है, सब लोग मिल कर के कर रहे हैं। ये देखिए, यहाँ पे शिवा कर रहा है, वहाँ पे हस्बैंड जी कर रहे हैं, शिवांश कर रहे हैं। यहाँ पे ये वाला हो चुका है, ये देखिए, और ये अभी बाकी है, और ये सब अभी लगाना बाकी है। ये देखिए, और यहाँ पे देखिए दीपांश भी जग रहा है, और रात के बज रहे हैं ग्यारह। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो दोस्तों आ, ये ब्लॉग मैं दो तीन दिन का मिक्स ब्लॉग डाल रही हूँ। तो जैसा भी है आप लोग देखिएगा, आप लोगों को अच्छा लगेगा। बस आप लोगों को छोटी छोटी अपडेट देने के लिए मैं ये ब्लॉग बनाई हुई हूँ। तो यहाँ पे ये जो कलर होता है ना, तो थोड़ा थोड़ा जो है गिर जाता है, तो वो छूटता नहीं है, तो वो मैं साफ़ करने में लगी हुई थी। और ये नेक्स्ट दिन है। ये वीडियो दोस्तों असल में दो चार दिन पुराना हो चुका है, मैं डाल नहीं पाई काम की वजह से। तो आज का दिन है जिस दिन मैं ये कन्या खिला रही हूँ, इस दिन है पूर्णिमा, नवरात्र का आखिरी दिन। तो यहाँ पे मैं जो है आज कन्या खिलाऊंगी और आज दुकान का ओपनिंग भी है। छोटा सा एक फंक्शन सा रखी हुई हूँ और क्या बोलते हैं, सत्यनारायण भगवान का कथा सुनाएंगे अम्मा को। और उससे पहले मैं कन्या खिलाने के लिए जो है खाना बनाई थी। तो यहाँ पे मैं पूड़ी, सब्जी और हलवा बनाई थी। तो यहाँ पे छोटी छोटी कन्याओं का आप लोग भी दर्शन कर लीजिए। और ये हमारी नातिन है, देख लीजिए, अनन्या। तो इसको भी हम लोगों ने न्योता दिया था, तो ये भी आई हुई है खाने के लिए। तो इसको तो हाथों से खिलाना पड़ेगा, बाद में मैं इसको खिलाऊंगी। तो यहाँ पे सारी कन्याएं जो है बैठी हुई हैं और खाना खा रही हैं। तो आप लोगों को बस देख सकते हैं दोस्तों, यही सब चीज़ें बताने के लिए मैं छोटे छोटे क्लिप जो है जोड़ रही हूँ। आप लोग देखिएगा, आप लोगों को अच्छा लगेगा। तो यहाँ पे शिवा जो है अनन्या को खिलाने बैठ गया है और छोटी है, अभी थोड़ा बहुत खाती है, लेकिन कहते हैं ना छोटी छोटी ही कन्याएँ जो मिलती हैं तब क्या कर सकते हैं। बहुत छोटी छोटी कन्याएँ आई हुई थी दोस्तों। तो यहाँ पे मैं इसकी वीडियो बना रही थी तो ये देख रही थी। और देखिए मुझे तैयार होने का भी मौका नहीं मिल पाया था। मैं जैसे भी तैसे करके दोस्तों अपना काम जो है ख़त्म करने में ही लगी हुई थी। बहुत इस बीच बहुत सारे काम हुए हैं दोस्तों जो कि मैं ब्लॉग नहीं बना पाई हूँ, उसके लिए मुझे माफ़ करना। क्या करूँ दोस्तों, घर में अकेले होने की वजह से बहुत दिक्कत परेशानी का मुझे सामना करना पड़ा। बस ऐसा समझ लीजिए कि आप लोग मेरे फैमिली हो, मेरे एक आ, मतलब बिना बताए आप लोगों से मुझसे रहा नहीं जाता, इसीलिए मैं आप लोगों के लिए छोटा छोटा वीडियो बनाई हूँ जो है इस वीडियो में जोड़ूंगी, जोड़ करके एक अच्छी सी ब्लॉग बनाऊंगी तो आप लोग को ज़रूर पसंद आएगा। तो यहाँ पे कन्याएं जो है खा चुकी हैं और इन लोगों को मैं चुनरी चढ़ा रही हूँ। तो चलिए, वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और ऐसे ही अपना प्यार सपोर्ट दीजिएगा दोस्तों। और आप ही सबके प्यार और आशीर्वाद की वजह से ये काम मैं कर रही हूँ। मैं बताई थी ना बीच में कि हम लोग एक नया बिजनेस चालू करने वाले हैं, तो देख सकते हैं यही बिजनेस है दोस्तों। कपड़े का हम लोग बिजनेस करने वाले हैं, साड़ी सूट यही सब रहेगा दुकान में। और मेरे हस्बैंड जी जो है दूसरा बिजनेस करते हैं, ज्वेलरी का हम लोगों का एक छोटा सा शॉप है, तो हस्बैंड जी ज्वेलरी का काम करेंगे और शिवा इस दुकान पर बैठेगा। तो आप लोग पूछेंगे कि शिवा को दुकान आप लोगों ने क्यों डला दिया, तो पढ़ाई के साथ साथ दोस्तों दुकान भी संभाला जाएगा। पढ़ाई तो उसका होगा लेकिन वो वैसे नहीं पढ़ेगा, वो बाहर जा कर के फॉर्म भर कर के कैसे घर पे रह के पढ़ाई होता है ना, तो आप लोग समझ गए होंगे उस तरीके से पढ़ाई भी होगा और दुकान भी चलेगा। क्योंकि हस्बैंड जी का जो दुकान था वो बहुत ज़्यादा मतलब ख़राब हो चुका था, कोई उम्मीद नहीं थी उस दुकान से, इसीलिए हम लोगों ने इतना बड़ा फैसला लिया है दोस्तों, आप लोग समझ सकते हैं। असल में मेरे हस्बैंड जी गांव-गांव जा कर के ज्वेलरी का ऑर्डर लेते थे, बनाते थे और बेचते थे, तो वो सब काम बहुत मतलब मद्दा हो चुका था, बहुत डाउन हो चुका था। तो घर अगर चलाना है दोस्तों तो कुछ ना कुछ करना पड़ता है और घर गृहस्थी ऐसे नहीं चलती है, कुछ ना कुछ मेहनत तो करना पड़ता है, कुछ ना कुछ आगे सोचना पड़ता है बच्चों के लिए, अपने लिए। तो बहुत अरमान से मैं यूट्यूब पर भी आई थी दोस्तों कि मेरा कुछ ना कुछ भला होगा, लेकिन इस चैनल से मुझे कोई उम्मीद नहीं है, लेकिन फिर भी मैं इस चैनल को चला रही हूँ। और मेरा जो सेकेंड चैनल है रिंकी कार्टून चैनल, उस पर मैं काम करती हूँ दोस्तों, और उस पर मुझे बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्स भी मिला है। मैं उस पर मुझे मतलब जो मैंने सोचा नहीं था वो भी हुआ है मेरे साथ, कुछ अच्छा मेरे साथ हुआ है दोस्तों, ये मैं नहीं कह रही हूँ, लेकिन इस चैनल से मुझे बहुत ज़्यादा लगाव था, बहुत ज़्यादा उम्मीद था, लेकिन इस चैनल से मुझे कुछ भी नहीं हासिल हुआ। हाँ, हासिल हुआ दोस्तों, आप लोग मुझे मिले, इतने प्यारे प्यारे मेरे सब्सक्राइबर मुझे मिले जो मुझसे प्यार करते हैं, सपोर्ट करते हैं और मेरी दुख सुख में हमेशा शामिल रहते हैं। मैं जैसा भी वीडियो डालती हूँ आप लोग देखते हैं। तो यहाँ पे कन्या जो है खा चुकी हैं, सब लोगों को मैंने दक्षिणा दे दिया है, पाँव छू लिया है। अम्मा भी पाँव छूने आ गई थी, सिवा छुए थे। और ये दोपहर का समय है दोस्तों, दोपहर के तीन बज चुके थे और जब कन्या खा रही थी तो सुबह के नौ दस बज रहा था। तो ये दोपहर का समय है। यहाँ पे मैं अम्मा को जो है कथा सुनवा रही हूँ भगवान सत्यनारायण का। और देखिए यहाँ पे कपड़े भी दिखाया <laughs> जा रहा था कि ये किस तरीके से लगा हुआ है। अभी दोस्तों बहुत ज़्यादा काम नहीं हुआ, अभी लकड़ी वाला काम जो है हो रहा है। थोड़ा बहुत मैंने ऐसे नवरात्र के आखिरी दिन जो है ओपनिंग करवा दिया था, क्योंकि पंडित जी इसी दिन का साइट बताए थे, तो इसीलिए। तो यहाँ पे मैंने अपने ननद लोग को भी बुलवाया था, अपनी बहन भाभी सब लोगों को बुलवाया था, सबसे मिलवाऊंगी दोस्तों, लेकिन आप लोग जुड़े रहिएगा, थोड़ा समय बाद आप लोगों को सबसे मिलवाती हूँ। तो यहाँ पे प्रसाद जो है ये एक साइड बन रहा है और एक साइड जो है पूजा भी हो रहा था। तो यहाँ पे हवन हो चुका है, अम्मा जो है आरती ले रही हैं। आप लोगों के लिए ही मैं ये वीडियो बनाई हुई हूँ दोस्तों। और यहाँ पे सारी लेडीज़ जो है आरती हो रही थी तो खड़ी हो गई हैं। तो चलिए आप लोग एंजॉय कीजिए वीडियो को। और ये नेक्स्ट दिन है दोस्तों, यहाँ पे एंजॉय करने का मौका ही नहीं लग रहा। मैं सोच रही थी कि म्यूजिक लगा दूँगी, लेकिन बिना बताए आप लोग समझ भी नहीं पाएंगे। तो ये सोमवार का दिन है, पूर्णमासी के दूसरे दिन का दिन। पूर्णमासी मतलब पूर्णिमा रविवार को था, संडे को, और ये है मंडे। दूसरे दिन मैंने खाना पीना का व्यवस्था किया था। तो कुछ रिश्तेदारों को और कुछ अपने भाई बंधु को मैंने बुलाया था खाने पे, बस खुशी थी दोस्तों इसीलिए। तो यहाँ पे जो है खाना बनने की तैयारी हो रही है। तो देखिए पता नहीं क्या क्या हो रहा है, मैं बोलने में भी मिस्टेक हो रही हूँ। तो यहाँ पे प्याज काटा जा रहा है और आलू जो है फ्राई हो रही है। मतलब डेढ़ से दो सौ लोगों का खाना मैंने बन, बनवाया था।
तो यहाँ पे थोड़ा सा चावल साफ़ हो रहा है, ये चावल भी बनेगा ना तो इसीलिए इसको साफ़ किया जा रहा है। अम्मा जो है, दीदी जो है साफ़ कर रही हैं, अम्मा बोल रही हूँ। तो यहाँ पे आलू फ्राई हो रहा है सब्ज़ी के लिए। तो खाने में मैंने बनवाया था दाल, चावल, पूड़ी, पापड़ और दो तरीके का सब्ज़ी था। आलू परवर की सब्ज़ी थी सूखी और मटर पनीर की ग्रेवी वाली सब्ज़ी थी, सलाद था, यही सब था दोस्तों। और आप लोग सोच रहे हैं अंदर क्यों खाना बन रहा है, तो इस दिन बहुत ज़्यादा बारिश हो रही थी दोस्तों, इतना ज़्यादा बारिश हो रही थी, ऐसा लग रहा था कि मैं खाना ही नहीं किसी को खिलवा पाऊँगी।
तो देखिए दोस्तों, हमारे घर पे बहुत सारे गेस्ट आए हुए हैं।
हम आएँगे जाओ मेरा मत करिएगा।
तो ये हमारी भाभी हैं और वहाँ पे भी एक भाभी बैठी हुई हैं और यहाँ पे दीदी हैं, देखिए चावल साफ कर रही हैं, दीदी हेलो बोल रही हैं।
हेलो। ये लो सब
तो एक छोटा सा यहाँ पे ये भी हमारी भाभी हैं, देखिए इनको तो आप पहचानते ही होंगे।
सेल्फी ले रही है। ये लो सेल्फी वाले हैं।
<laughs> हेलो बोल दियो।
हेलो। ये परो
और यहाँ पे मेरी छोटी बहन है सुनैना, और यहाँ पे देखिए ऋषि है, और यहाँ पे मेरी एक प्यारी सी गुड़िया सी देखिए भतीजी है, ये देखिए देखो।
ये देखो मेरी भी बिट्टी रानी है। हेलो कर दो।
हाय।
हेलो।
तो दोस्तों छोटा सा प्रोग्राम मैं की हुई हूँ, बस थोड़ा सा मन को अच्छा लगता है ये सब करने को। तो आज सुबह से ही बारिश हो रहा था, इसीलिए प्लान जो है थोड़ा सा डिसबैलेंस हो गया। आ, छोटा सा प्रोग्राम मैं रखी हुई हूँ, थोड़ा सा खाना पीना का व्यवस्था की हुई हूँ। कुछ हमारे नात रिश्तेदार आए हुए हैं घर पे, और हमारे जो पटीदारी लोग का होता है तो उन लोगों को खाना पीना की व्यवस्था मैं कर रही हूँ। और कल कथा था, आज खिलाई पिलाई कर रही हूँ। बहुत ज़्यादा हाई फाई नहीं है दोस्तों, बस अपने नात रिश्तेदार और भाई बंधु को थोड़ा बहुत खिलाऊंगी। तो ये हमारी छोटी बहन है दोस्तों, ये देखिए ये भी आई हुई है।
कोई रिश्ता हो गया तो बताइए।
और भाभी हमारी मजाक कर रही हैं, मजाक कर रही हैं।
मज़ा तो सभी लोग कर रहे हैं।
तो अभी रिश्तेदारों का आना शुरू हो चुका है दोस्तों। ये शाम का समय है, शाम के पाँच या छः बज रहे हैं। तो बारिश होने की वजह से दोस्तों बहुत सारी दिक्कत हुई है। तो घर में ही सारा व्यवस्था मैंने करवा दिया था छत पर। खाना भी छत ही पर बन रहा है और खाना खिलाने का भी काम जो है छत ही पर हो रहा है, मतलब टेरिस पर। तो यहाँ पे मैं तैयार होके बैठ चुकी हूँ सब लोगों के बीच में। ये सब हमारे भांजे हैं, देखिए हेलो बोल रहे हैं, और इनको तो पहचानते ही होंगे। ये हमारे बेटे हैं सुनील, और ये हमारी ननद है, और ये ननद की बहू है जो हरी हरी साड़ियाँ पहनी हुई हैं। दीदी हैं, हमारी जेठान लोग हैं, सब लोग बैठे हुए हैं दोस्तों। और ये हमारी छोटी ननद है, ये भी हमारी ननद हैं। वैसे मैं बता दूं, कई वीडियो में भी बताई हुई हूँ कि मेरी छोटी आ, मतलब मेरी पांच ननद हैं। ये देखिए, ये मेरी बड़ी ननद है और ये जो है मेरी ननद की नातिन है, तो मेरी भी नातिन हुई है। और म्यूजिक मैंने आ, म्यूट कर दिया है दोस्तों, क्योंकि बहुत सारे लोगों का जो है आवाज़ आ रहा था ना, तो इसीलिए। तो ये बोल रही थी कि मामी मुझे भी वीडियो में लेकर आओ, तो वही मैं इन लोगों को वीडियो में लेकर आई हुई हूँ। तो यहाँ पे सलाद काटने का सिस्टम जो है चालू हो चुका है। क्या करें, कुछ ना कुछ तो करना चाहिए दोस्तों। तो यहाँ पे मैं और भाभी और बीच बीच में सब लोग आते जाते रहते हैं ना, तो थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है। असल में बारिश ना हुआ होता दोस्तों तो ये सब प्रोग्राम बाहर हो जाता, लेकिन बारिश होने की वजह से दोस्तों घर में ही सब चीज़ें करवाना पड़ रहा है। तो यहाँ पे मैं सलाद काट रही हूँ, भाभी काट रही हैं और शिवा जो है खीरा छील रहा है। और मुझे प्याज आँखों में बहुत ज़्यादा लगती है, तो देखिए आंसू आते रहते हैं प्याज की जो है। और खाना बिल्कुल से सब खाना रेडी हो चुका है, खाना सात बजे रेडी हो चुका था दोस्तों। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ कि देखिए कौन-कौन सा खाना बना था। तो ये मटर पनीर की सब्ज़ी है दोस्तों। आप लोगों को मुझे पता है वीडियो अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन फिर भी मैं दिखाने की कोशिश कर रही हूँ आप लोगों को। और थोड़ी सी ये वीडियो पीछे जा रही है क्योंकि बहुत ज़्यादा दिक्कत सामना करना पड़ रहा है दोस्तों। मैं बिल्कुल से टाइम नहीं पा रही हूँ कि आप लोगों से जुड़ूँ, आप लोगों के बीच वीडियो बनाकर भेजूँ। तो बहुत एक महीने से दोस्तों मैंने बहुत सारे काम करवा डाले हैं जो आप लोगों को धीरे धीरे करके सब पता चलते रहेगा। तो दाल है, ये सूखी सब्जी है आलू परवर की। तो जस्ट अभी खाना जो है बना हुआ है, तो अभी मुझे भोग लगाने के लिए भी जाना है। ये चावल है देखिए, और अभी जो है पूड़ी फ्राई होने जा रही है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने पांच पूड़ियाँ जो है फ्राई करवा लिया था माता रानी को। सबसे पहले मैं भोग लगाऊंगी। समझ लीजिए ये छोटा सा भंडारा मैंने ठाना था, रखा था। तो ये देखिए यहाँ पे जो है थाली मैंने निकाल लिया है भोग लगाने के लिए। तो चलिए चलते हैं माता रानी को भोग लगाते हैं। हस्बैंड जी भी आ गए थे, पूछ रहे थे खाना तैयार है तो सभी को खिलाते हैं। तो मैं वही बोल रही थी कि बस दो मिनट रुक जाओ, बस भोग लगा दूँ माता रानी का, फिर उसके बाद चलती हूँ सबको खाना खिलाती हूँ।